नमस्कार दोस्तों, SG Education YouTube channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, CM ने बहुत बड़ी खुशखबरी दी है दोस्तों। एक पॉइंट बीस लाख कच्चे कर्मचारी जो हैं वो पक्के होंगे, जो कि HKRN वाले लगे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं उनके लिए बड़ी खुशखबरी निकल करके आ रही है। तो मिठाई की तैयारी कर लो दोस्तों। वीडियो में डिटेल से बात करेंगे और प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मैं ये अपडेट किस बेस पर आपके सामने लेकर के आया हूँ। उससे पहले आप सभी का दिल से शुक्रिया, आप इतना सपोर्ट दिखा रहे हैं। आप ऐसे ही प्यार और सपोर्ट दिखाते रहिएगा, मैं आपके लिए ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा और शिक्षा से जुड़ी हुई सभी जानकारियाँ सबसे पहले विद प्रूफ पक्की खबर आपके सामने लेकर के आता रहूँगा। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले वीडियो पर एक लाइक तो बनता है। तो देखिएगा दोस्तों, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ दैनिक सवेरा न्यूज़पेपर की एक कटिंग है, जिसमें क्या कहा गया है, हरियाणा अनुबंधित कर्मचारी अध्यादेश 2024, यानी कि एक अध्यादेश जारी किया जाएगा जिसमें हरियाणा अनुबंधित कर्मचारी है उनके लिए, जिसमें संख्या बताई गई है एक लाख बीस हज़ार कर्मचारी वो होंगे सुरक्षित। ठीक है दोस्तों, यानी कि उनकी सेवा क्या होगी, सुरक्षित होगी, मुख्यमंत्री ने कहा है। अब यहाँ पर बात आती है, अब आप बोलोगे कि यहाँ पर ऐसा तो नहीं लिखा हुआ कि वो पक्के किए जाएंगे, तो इसका सुरक्षित का मतलब यही है कि उनको कम से कम अट्ठावन से साठ साल जो है ना नौकरी से नहीं हटाया जाएगा, ऐसा एक अध्यादेश जारी किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, जिसमें कि यानी कि आपकी ये जो जॉब है उसकी सेफ्टी और सिक्योरिटी हो जाएगी कि आप अगर HKRN Haryana कौशल रोजगार निगम में या फिर कच्चे कर्मचारी के पोस्ट पे लग चुके हैं ना, तो आपको अट्ठावन साल कोई हटा नहीं पाएगा। चाहे नई पक्की भर्ती होगी आपकी जगह तो भी आपको अलग कहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन आपको हटाएंगे नहीं अट्ठावन साल तक। तो ये जो है अध्यादेश नया जारी किया जाएगा और इससे आपकी जो नौकरी है वो सुरक्षित रहेगी। अब डिटेल में बात करते हैं क्या कुछ लिखा गया है। गुरुवार को कैबिनेट की मीटिंग में मुख्यमंत्री नायब सिंह ने कच्चे कर्मचारियों को लेकर हरियाणा अनुबंधित कर्मचारी अध्यादेश 2024 लाकर एक लाख बीस हज़ार कर्मचारियों की सेवा को सुरक्षित करने का फैसला लिया है, लेकिन पचास हज़ार रुपये से अधिक वेतन लेने वाले कर्मचारी को इस पॉलिसी में शामिल नहीं किया गया है। यानी कि आप कच्ची नौकरी पर हो, यानी कि HKRN में मान, मान करके चलिए हरियाणा कौशल रोजगार निगम में, लेकिन आपकी सैलरी अगर पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है ना तो आप पर यह लागू नहीं होगा, क्योंकि अगर पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा, इसका मतलब सीधा से यह होता है कि आप कच्चे कर्मचारी हो ही नहीं, क्योंकि कच्चे कर्मचारियों को पचास हज़ार तक अभी फ़िलहाल में जो आपकी सैलरी नहीं मिल रही है। तो ये एक जो है इसमें रूल बनाया गया कि पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा अधिक वेतन आपको अगर मिलता है तो उनको पक्का नहीं किया जाएगा, इस पॉलिसी में शामिल नहीं किया जाएगा। सभी अनुबंधित कर्मचारियों को कैबिनेट की मीटिंग से काफ़ी उम्मीदें जुड़ी हुई थी। उपरोक्त को लेकर हुटका इकाई की महर्षि विश्वविद्यालय के डेलीगेशन की मुख्य प्रधान सचिव श्री राजेश खुल्लर ने चंडीगढ़ में मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि आप सब इस अध्यादेश में कवर हो। यही बात एक्सटेंशन, थोड़ा जूम कर लेते हैं, यहाँ पर आपको क्लियर दिखाई दे जाए, थोड़ा और कर लेते हैं। एक्सटेंशन को लेकर कही। उन्होंने कहा कि पचपन हज़ार कैप के, एक मिनट, उन्होंने क्या कहा कि पचपन हज़ार कैप के लिए आ, मैं उच्च अधिकारियों से बात करता हूँ, इसको दुरुस्त करवाता हूँ। संघ ने अध्यक्ष ने कहा कि इसके समाधान करने से सरकार को भी और हमें भी विशेष लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि ये सब सातवें पे आयोग का न्यूनतम पे स्केल सत्तावन हज़ार सात सौ लेवल दस ले रहे हैं। सरकार ने कैप लगानी थी तो हमें भी शामिल करके साठ हज़ार रुपये पर लगानी चाहिए थी ताकि सब कवर हो जाए। वैसे कैप लगाने की क्या ज़रूरत, सबकी सर्विस की लेंथ देकर निर्णय लेकर सबको शामिल करना चाहिए। उपरोक्त मांग का समाधान न होने पर संघ हुटका की ओर से कमेटी ने निर्णय अनुसार काली पट्टियाँ बाजू पर बांधकर सांकेतिक रोष प्रदर्शन करने पर मजबूर होगा और बाद में 18 अगस्त को सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा के नेतृत्व में कुरुक्षेत्र में मुख्यमंत्री कार्यालय का घेराव करेंगे। ये कहा है कि अगर 15 अगस्त को अगर ये फैसला नहीं आता है, यानी कि 15 अगस्त को कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने का या फिर उनको अट्ठावन से 60 साल तक जो है पक्की नौकरी यानी उनकी नौकरी सुरक्षित करने का लागू नहीं होता है, तो 18 अगस्त को है ना सर्व कर्म सर्व हरियाणा कर्मचारी संघ जो है वह कुरुक्षेत्र में मुख्यमंत्री कार्यालय का घेराव करेंगे बाजू पर काली पट्टियाँ बांध करके, ये कहा गया है। और नायब सिंह सैनी ने ये कह ही दिया है कि जो भी कच्चे कर्मचारी है एक लाख बीस हज़ार उनको पक्का किया जाएगा। तो ये एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही थी। आप इस पर क्या राय रखते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। क्या आप इस चीज़ से खुश हैं कि उनको सुरक्षित नौकरी कर दी जाए, तो वो भी कमेंट करके बता देना। क्या आपको लगता है कि 15 अगस्त को कमाल धमाल होगा, वो भी कमेंट करके बता देना। वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों के साथ में शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। शिक्षा से जुड़ी हुई सभी जानकारियां हर रोज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा लो। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, बिल्कुल फ्री है, कुछ नहीं लगेगा। इस चीज़ का मैं विश्वास दिलाता हूँ। हर रोज़ आपको शिक्षा से जुड़ी हुई सभी अपडेट विद प्रूफ पक्की खबर मैं लेकर के आया करूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।